Welcome to our channel as we care practice. In today's video lecture we will see class 11th NCRT chapter 1 the living world all important questions. इसमें हम सार इंपोर्टेंट कोश्चिन्स देखेंगे जो HBSC के एक्जाम में आ सकते हैं आए हुए हैं. इसमें प्रिव्यस यहर और जो भी इंपोर्टेंट कोश्चिन्स हैं सभी को मिक्स करके में इस वीडियो बना रहे हुए हूँ और इसमें हम सरफ उनों की बात करेंगे जो कि रियल में इंपोर्टेंट हैं कईकी आपने देखे हूगे करें कोशी हैं कैईकी हमारे साथ हीर इसमें हम सारी इंपोरेंट कोशिन बताएंगे किसी भी बोर्ड के लिए आप लगालो या फिर कोई भी आपका टेस्ट हो रहा है क्लास टेस्ट स्कूल टेस्ट या फिर अप HBSC बोर्ड के लिए प्रिप्रेशिन कर रहे है फोर देट I am making इस वीडियो और आपको अब हमें कमेंट करें और मैं उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाऊंगी प्लीज डाइक अबर वीडियो एंड सब्सक्राइब चाल चैनल अगर आपको अब हमारे चैनल के अपर है और आगे आप कहेंगे तो अपर आपर अपरोड कर देंगे इसमें कोशिशन नबर वान हैइं इसमें कोश्य निबर और वन है वार थैंट डिए निग और अर्गनिजम की डिफाइनिंग प्रपर्टीज कौन-कौन सी हैं तो इसमें आपको ज़ इन मेंसे आप कोई भी एक याद रख लो या फिर दो तो याद रख लो इन मेंसे कोई भी आपका काम चल जाएगा है यह ज्यादा डीपली नहीं पूछा जाता है एजी एक्जाम आता है और क्लास टेस्ट भी तने हार्ड में होते हैं Q2 देखें तो what are the universal rule of nomenclature नomenclature की जो universal rule है वो क्या-क्या है तो एक तो लेटीन में लिखा जाता है या फिर कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं उसके कि इसका फर्स नेम जो होता है वो जीनस को डिनॉट करता है और सेकंड नेम डिनॉट्स आपके पास option species हो तो वो कर दो या फिर और जब इनको प्रिंट करते हैं तो italics में किया जाता है और जिससे के हमने लख दिया मैंगनीफेरा इंडिका आपको पता होना चाहिए मैंगो आम के लिए है यह मैंगनीफेरा इंडिका साइन्टिफिक नेम इसके आगे क्रोस लगाए है क्योंकि यह गलत है ऐसे नहीं लि आपको यह चोटी चोटी बात ही आद रखें अगर आपको इसके पूरे रूल्स चाहिए क्योंकि मैं इसमें सिर्फ इंपोरेंट कॉश्यन रता आने वाली हूं तो मुझे नहीं रखता कि कम्प्रेट एक्स्प्लेशन के आपको जरूरत होगी तो अगर आपको चाहिए तो अभी आपको जो दो कॉशिन पताने वालूयों वह 100% कही न जोगी और और इसके पर दो मस्का यह तो अगर पर 3 मक्स न जोगी में जरूरत अपको कुश्यन में पहीए 100% ग झाहिए अब यह हर्बरेट अड़ेंट के तो हर्बरियंग क्या होता है और इस चोड़ को प्लान specimen that are dried pressed and preserved on seeds यह प्लांट के specimen को store करते है और वो भी डेड होते हैं तभी तो उनको dry and preserve करते हैं this is on NCRT book page number 11 यहां पर हर्बेडियम के बारे में दे रखा है it is also on next page next page के ओपर भी दे रखा ताप यहां से read कर ले ना इसको और जो हमारा next important question है that is Botanical Garden and Museum Museum and Botanical Garden are also important questions इसमें यह NCRT के page number 12 के उपर है Botanical Garden वो क्यूं इंग्लैंड में है और इंडिया का सबसे बड़ा है वो इंडियान Botanical Garden है हो आप में India के ओके और एक national Botanical Research Institute है जो कि लखनाव में है तो आपको इसमें यह आद रखना है और म्यूजियम में तो वायर की डेड अनिमल्स को रखा जाता है मोँआइक इंपरेंट नहीं है जितना हर्वेरियम और next very much important question is की यह यह धोनों क्वेशन सबसे जादा important है हर्वेरियम एंड की की जो है वो taxonomical aid है डिट इस जोज़गा इंटिफिकेशिं अफ प्रांट्स एंड इसमें मैं इंटा जाद नहीं लिक्धा आप इसको यहां पर study कर सकते हैं और अगर आपको चाहिए कि मैं इस चेप्टर को पूर अच्छे से तो फिर आप मुझे कॉमेंट में बता देना में इस चेप्टर को पूर अच्छे से और आपको चाहिए तो फिर आप अपनी बुक से तुटी कर ले से इस चेप्टर की कुछ इंप्टर कोशियं तो अगर आपको चाहिए कि एक्सरसाइस इंप्टर कोश्य में प्राइज निमेंसे कौन सा अच्छी से लखा गया है तो यह अब भई MCQ जादा आते हैं तो फिर आने के पूरे पूरे चांसे हैं Q5 and Q6 What is dexion and this type से आ सकते हैं Then Q10 is also important How is a key helpful in the identification and classification of an organism? Key के ऊपर question definitely बन सकता है इसके भोज़ादे आंसे रहते हैं Key के ऊपर question बनने के अब कैसे लगा है वीडियो Please tell me in comment section और अगर आपको कोई भी question पूछना हो तो फिर आप मुझसे पूछ रहते हैं मैं आपको definitely answer करूँगी कोई भी आसा comment नहीं होगा जिसका मैं answer नहीं कुरो आपने कुछ पूछा हो तो और अगर आपको चाहिए कि मैं और chapters की भी बनाओ तो फिर आप मुझसे comment में बता देना थैंक्स फर वोचिं